रूस ने यूक्रेन की राजधानी कीव पर हमला कर दिया। बताया जा रहा है कि रूस ने कीव में टीवी टावर पर airstrike की। इस हमले के बाद से यूक्रेन के टीवी चैनलों का प्रसारण बंद हो गया। रूस के यूक्रेन पर लगातार हमले जारी हैं। मंगलवार को रूसी सेना ने यूक्रेन के दो बड़े शहरों कीव और खारकीव को निशाना बनाया। खारकीव में आवासीय इलाके में रूस ने मिसाइल से हमला किया। इसमें आठ लोगों की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि हमले की चपेट में अस्पताल भी आ गया। यूक्रेन पर रूस के हमले लगातार छह दिन से जारी हैं। रूसी सेना कीव की ओर लगातार बढ़ रही है। कीव अभी भी यूक्रेन के नियंत्रण में है। यूक्रेन का कहना है कि उनके सैनिक और नागरिक रूसी सेना से लड़ने के लिए तैयार हैं। उधर राष्ट्रपति जेलेंस्की ने यूक्रेन के नागरिकों के लिए जारी संदेश में कहा, दुश्मनों के लिए कीव मुख्य टारगेट है, हम उन्हें राजधानी की सुरक्षा को तोड़ने नहीं देंगे। यूक्रेन के राष्ट्रपति के सलाहकार ओलेक्सी ने कहा, रूसी सेना पूर्वी यूक्रेन में उत्तर के पास से दूसरे सबसे बड़े शहर कीव और खारकीव को घेरने की कोशिश कर रही है। रूसी सैनिक कीव पर लगातार फायरिंग कर रहे हैं। इससे पहले रूस ने राजधानी कीव में रह रहे लोगों को चेतावनी दी थी। रूस ने कहा था कि राजधानी में रहने वाले लोग सुरक्षित स्थान पर पहुंचे या कीव से बाहर निकल जाएं। मंगलवार को रूस ने चेतावनी दी कि सरकारी इमारतों के पास रहने वाले लोग सुरक्षित स्थान पर पहुंचे। इतना ही नहीं, कीव में हमलों के प्रति सचेत करने वाले अलर्ट सायरन लगातार बज रहे हैं। लोगों से शेल्टरों में जाने के लिए कहा जा रहा है ताकि वे किसी भी तरह के हमले की चपेट में न आएं। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।